सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको पांच कार्ड बनाने है तो इसके अंदर पांचो कार्ड ओपेन कर लेजिए फोडो सॉप में उपन करने के बाद मुझे यहां पर 5 बनानां तो तो 559 के ओपर क्लिक कर दूंगा तो 5 अलग अदमी की कोई भी कट में आप कर लेगे तो उसी कार्ड और यहां से सब्सक्राइब कर पिर MP का e-sumbal card हूँ जब पिर राजस्थान का जानाधार card हूँ सभी तरीका के card को आप one click में print out कर सकते हैं दूस्तों इस card printing tool की मदद से दूस्तों अगर आप Photoshop में नए हैं या फिर आप Photoshop में expert हैं लेकिन इस software से ज़्यादा fast आप काम कभी नहीं कर पाएंगे इसलिए मैंने यह software बनाया है manual काम को digital में convert कर दिया है जिसके मदद से आप अपने कामों को इतना fast कर सकते हूँ कि 4 मिनट का काम 40 सकंड के अंदर होने वाला है आप इससे normal PVC card बना सकते हैं आप चाहे तो इससे normal print out निकाल सकते हैं आप चाहे तो photo paper में lemnation वाला card भी बना सकते ह हैं आप चाहे तो इससे direct PVC card भी निकाल सकते हैं तो एक टूल पहुत सारे काम करके आपको देता है और इसके अंदर आप किसी Photoshop में चला सकते हूँ Photoshop में 2020 किसी भी Photoshop को अगर आप लेना चाहते हूँ तो इसके साथ आपको Photoshop फिर मिलेगा चली दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको installation कैसे करना है डाउनलोड करने के बाद जो file मिलेगी उसको आप install कैसे करेंगे दोस्तों जो file डाउनलोड होगा वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा इसको क्या करना है सबसे पहले extract करना है दोस्तों अगर आपको extract करने में कोई भी error हो रही है यह यह open नहीं हो रहा है तब आपको Google Chrome में आना है और यहां पर आपको टाइप करना है विंडार डाउनलोड टाइप करने के बाद दूस्तों यहां पर आपको सर्च करना है यहां पर आपको विंडार का वेबसाइट मिल जाएगा इसके उपर आपको क्लिक करना है और यहां से आपको डाउनलोड कर लेना है और उस इसके उपर आपको डवल किलिक करना है तो यहां पर देखेंगे कि यहां पर एक सेट अप आपका आचुका है आपको क्या करना है दोस्तों कि इसी सेट अपको इंस्टाउल करना है इसके उपर आपको राइट किलिक करना है और पेंड के उपर आपको क्लिक कर देना है उसके कि आपको क्लिक करना है इसके ऑपका के बाद को ही इसको करना है इसके यहां पर Card Printing Tool लिख देना है और यहां पर आपको इस परकार से बेश देना है उसके साथ ही आपको अपना Payment का स्क्रीन साउट जो आपने Payment करते टाइम डाला था उसको भी बेश देना है यहां पर साथ में उसके बाद दोस्तों आपको WhatsApp में एक Key मिलेगा उस Key को यहां पर आ Match Successfully आएगा अगर आपने गलत की डालेंगे तो आपको Invalidate Key का Message दिखाई देगा उसके बाद OK बटन में क्लिक करेंगे उसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो यहां पर Card Printing Tool है वह आपका Open हो चुका है उसके बाद अब यहां पर आप कोई भी Key की डालने की आपको अगर मैं यहां पर कोई और Photoshop Open करना चाहता हूं उसको Open करके मैं उसको यूज कर सकता हूं तो अब यहां पर मैं Open बटन में क्लिक करूंगा यहां से कोई भी फाइल या अपना Card को Open करेंगे अब जैसे कि मुझे यहां पर Card बनाना है तो Card Open किया मैंने और यहां पर बटन में 4 6 में क्लिक किया तो हमारा यहां पर जो Card है वो बनके तियार पूच का है तो अभी मैं इसको यहां से क्लोच करता हूं दोस्तों और यहां से Photoshop को भी मैं क्लोच करता हूं तो दोस्तों कुछ इस तरीका से आप इसको Install कर सकते हैं बहुत ही आसान है Install करना और अगर आपको Installation मे कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप मुझे direct WhatsApp कीजिए WhatsApp के द्वारा आपके help की जाएगी और direct line पर लेकर के भी आपका जो यह Software है उसको Install किया जाएगा तो चली दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप इसको यूज करेंगे तो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है रि पूदार किया गया है दोस्तों यह जो कार्ट प्रिंटिंग टूल है जो Photoshop के सभी वर्जंस में इंटीग्रेट नहीं हो पा रहा था जैसे कि किसी किसी सिस्टम में CS3 में ही वर्क कर रहा था CS6 में वर्क नहीं कर रहा था, ना 2020 में वर्क कर रहा था तो यहां पर सबसे पहली यह प्रोब्लम को सौल्व कर दिया गया है उसकेसाथ इसके अंदर और भी दोतीन तरीका के कार्ड़ एट कर दिया गया है कुछ cards को update भी किये गया है तो इसके अंदर आपको तकरीबन 20 तरह के card को add किया गया है तो यानि कि एक ही tool से आप 20 तरीका के card को आप बना पाएंगे उसके साथ आपको यहाँ पर जितने भी PVC card होते हैं जैसे कि printer में L805 और L810, L850, L8050 और Canon के all G-series जी के बाद 2012, 2020, 2022 ऐसे करके जो जी लगने के बाद जी 20, 12 ऐसे करके होता है printer यानि कि G-series के जितने भी printer है उन सभी printer में आप PVC card निकाल पाएंगे तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो PVC card है इसके अंदर आप देख सकते हो कितने सारे cards आपको add किया गया है इसके नीचे यहाँ पर option मिला हुआ है option के L805, L810, L850 और L8050 हो गया Canon के all G-series printer हो गया ठीक है तो इन सभी printers में आप बहुत यह असाने से PVC card को निकाल पाएंगे उसके बाद जैसे normal में click करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे cards आपको दिखाए देंगे तो यहाँ पर किसी भी a card में click करेंगे तो यहाँ पर a4 size में 1 card, 2 card, 3 card, 4 card, 5 card और 4, 6 size में एक card आप बना पाएंगे तो यह है बहुत ही simple और बहुत ही powerful टूल है जो की card के लिए बनाया गया है आगे दोस्तों इसके अंदर और भी इसी परकार के updates आने वाले हैं इसके अंदर आपको print करने में कोई भी submission नहीं आने वाली है सबसे बड़ी यहाँ पे जो problem को solve कर दिया गया है वह किस इसी भी Photoshop के साथ अब इसको चला सकते हैं सिवाए Photoshop 7 को छोड़कर यानि CS 3 से ले करके CS 4 हो 5 हो 6 हो 2020 2021 22 किसी में भी चला सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर PS open के नाम से एक new button दिया गया है इसके उपर आप जैसे ही किलिक करते हैं कि यहाँ पर आप से Photoshop का version आप select कर पा 2020 हमारा open हो चुका है अब यहाँ पर कार्ट जो बना पाएंगे 2020 के इंदर भी बना पाएंगे 2020 हमारा open बटन में किलिक करूंगा तो देख सकते हो कितना बढ़ियां से वार कर रहा है और यहाँ पर इसको मैं अपना पास्वट डालूंगा और उसके बाद जो भी सेटिंग ह जैमें रहेंगे इसको अंदर कोई भी साइज वाइस चेंज नहीं करने है बाइट डिफॉल्ट ऑपन करना है ओके ओपर किलिक कर दें यहां पर देखिया आधार काड आपका ओपन हो चुका है दुस्तों उसके बाद दुस्तों मैं यहां पर कलर अधार काड बनाना चाहता इतना फास्ट तरीका से बना के देगा कि आप सोच भी नहीं पाएंगे चलिए मैं इसको क्लोज कर लेता हम क्लोज बटन में क्लिक करता हूं सबसे बड़ी बात यह कि अगर आपको पांच काड बनाना है तो इसके अंदर पांचों काड ओपन कर लेंगे तो उसके बाद यह इस तरीका से बना करके आपको दे दिया जाएगा उसके बाद अगर आप इसको परीट आओट करना चाहते हैं तो परीट बटन में क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर देखेंगे तीन बटन आपको दिखेंगे, प्रिंट बटन करने के लिए, यहां पर सबसे पहला, CS3 प्रिंट, CS6 प्रिंट, PSCC प्रिंट, फोडो सॉप का CC वर्जन में आप प्रिंट कर सकते हो, इसका मतलब यहां जो बटन है, वो तीनो वर्जन के लिए अलग-अलग है, अब ऐसा नहीं कि मातर तीनी वर्जन के लिए प्रिंट के लिए दिया है, तो CS4 में कैसे करेंगे, CS6 में, नहीं, आप चाहो तो CS3 यूज़ क टाइस, 24 जो भी आपका वर्जन चलना है लेटिस्ट, उसके उपर किलिक करेंगे, यहां पर देखेंगे कि कार्ट प्रिंटिंग टूल जो है, यहां पर प्रिंटिंग का सेट-अप स्टार्ट हो गया है, अब इसके अंदर आप अपना सेटिंग, प्रिंटर सेटिंग वग को डाउनलोड कर पाएंगे और दोस्तों कि जिसके पास पहले से यह कार्ट पेंटिंग टूल डाउनलोड हुआ पड़ा है यह जिसने खरीदा है उसके अंदर थोड़ी जो प्रॉब्लम है वह कैसे सॉल्व होगा उनको अपडेट कैसे मिलेगा तो देखे दोस्तों उनको दौनलोड करके इसको इंस्टाल कर पाईंगे उसके लिए इक अलग लिंक दिया जाएगा उससे आप डाउलोड करके अप इससे इंस्टाल करें इसके यह बाद यह अपडेट हो जाएका और बहुरुत ही फोड़ीस में यूज़ कर पाएंगे और इसके अंदर कार्ड बढ़े हैं वो भी card का अपडेट मिल जाएगा जो इसके अंदर card का अपडेट मिला है जो भी एक दो तीन तरीका के card इसके अंदर add हुआ ہے बिहार के रासन card ई-sumble card और अधार card में नंबर के साथ आफ आधार card निकाल पाएंगे तो वो सभी जो फीचर वो सब मिल जाएगा आपको बहुत है आसाने से और यह जो है और यह जो स्वाप्टर दुस्तों अब जादा है फ्लेक्सिबल एडवांस हो चुका है इसके अंदर आपको और भी कम समस्याए होगी और बहुत ही अपना काम को आसान कर पाएंगे हुआ हरो हुआ प्लेक्चर को बहुत है यह भी कि वेजहर है यह हो झा़ाद बहुत है आसने हम मしょう कि वेफ्टरन। कर में हैं बहुत है अंदर दुन जाएबस चाहा है